हाई फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत अपसद का फिर से एक बार हमारे डार्क सिक्रेट चैनल में फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए भहुत ही खासरे में डिलाई हूँ आज के स्वीडियो में मैं आपको बता हैं कैसे आप अपने स्ट्रेश्च मार्स को विक्स वेपोर अपकी मदद से दूर कर सकते हैं स्ट्रेश्च मार्स होने का main reason होता है एक तो pregnancy या फिर वजन का आचानक से बढ़ जाना या फिर कम हो जाना फ्रेंट्स प्रेगनसी में आपका पेट एक बलून की तरह हो जाता है अगर आप बलून के उपर इस तरी के से नाखुन से रब करते हैं तो आपको निशान नहीं दिखाई देंगे लेकिन जैसे आप बलून से हवा छोड़ते हैं तो आपको निशान साफ साफ दिखाई देने लगेंगे सेम उसी थरा प्रेगनसी के दोरान भी होता है प्रेगनसी के दोरान जब आप अपने पेट के उपर इस तरी के से खुजलाते हैं तब आपको निशान नहीं दिखाई देते लेकिन जैसे आपके प्रेगनसी हो जाती है और आपका पेट कम हो जाता है तो वो निशान साफ साफ दिखाई देने लगते है इसलिए जितना हो सके प्रेगनसी के दोरान पेट पर खुजलाना अवाइड करें और दूसरे एक चीज़े फ्रेंट्स वजन का आचानक से बढ़ जाना या फिर कम हो जाना जैसे आपका वजन बढ़ता है फ्रेंट्स आपकी तवचा में खिचाओ निर्मान होता है और उस दोरान अगर आपने खुजलाया हो तो आपके स्ट्रेच मार साफ साफ दिखाई देने लगते है जब आपका वजन बढ़ता है या फिर कम हो जाता है तो आज में आपके इसी समस्या को दूर करने के लिए बहुती कारगरन उसका लेकर आई हूँ लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप नए है या फिर पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी आउन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन तुरेंट मिल जाएगा तो इस रेमिडिय को बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्लीन बाउल लेना होगा और जिसमें मातरा में विक्स वेपर आपको आड़ करना है यह देखिए फ्रेंट्स बिलकुल इतनी सी मातरा में आपको विक्स वेपर आपको लेना है अब आपको इसमें दूसरी चीज़ आड़ करने है फ्रेंट्स वह है एक चम मच वैसलीन तीसरी चीज़ आपको यहाँ पर इस्तमाल करने है फ्रेंट्स एक चम मच अलोवेरा जेल सबसे आखरी और सबसे इंपोर्टन चीज़ आपको इसमें अड़ करने है फ्रेंट्स दो विटामिनी कैपसूल यह कैपसूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी तो आपको दो विटामिनी कैपसूल का जेल इसमें अड़ करना है और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेना है यह देखिए इस तरीके से तो आपने स्टेचमार्स के उपर हो आपको इसे अपने स्टेच मार्स के उपर ईसतरीके से हल्के हो जाते है जिससे उनके निशान धीरे धीरे दूर हो जाते हैं और वैसलीन, अलोवेरा जेल और विटाइमेनी कैपसुल भी फ्रेंट्स आपके स्टेच मार्स को दूर करने के लिए बहुत ज़्यदा इफेक्टिव है जो स्टेच मार्स के दाग धबों को दूर करते हैं और आपकी स्कीन को बहुत ज़्यदा सौफ्ट और मुलाय मणाते हैं तो रोज रात को सोते समय फ्रेंट्स आपको इसका इस्तमाल अपने स्टेच मार्स के उपर करना है और सुब़े जब आप उठेंगे friends तब आपको इसे किसी टौवेल की मदद से पोच लेना है और फिर इसे गुंगुने पानी से वाश कर लेना है इसका इस्तमाल आपको daily करना है friends, रोज रात को सोते समय, इसके इस्तमाल से आपके stretch marks धेरे धेरे हलकी होने लगेंगे और दूर हो जाएंगे, तो आपको रोज रात को सोने से पहले friends इसका इस्तमाल करना है, इसके साथ आपको दोपर में कच्चे आलू का रस अपने stretch marks के अच्छा लगा है, तो प्लीज इसे like, share, comments करना मद भूलिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्यां friends, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे secrets में आपके लिए हमीशा लाती रहती हूँ, जो आप से मिसना हो, तो friends मैं अब आप से म मिलूँगी मेरे next video में एक नई secret के साथ, तब तक के लिए स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए,